हिमाचल के कुमार हटी में एक दर्दनाख हाथसे में एक रेस्टोरेंट की बिल्डिंग गिरने से महीला सही तीन की मोत हो गई है इस हाथसे में करीब 40 लोगों के दबे होने की आशंका है अभी तक महीला का शब रेस्क्यू टीम ने मलबे से निकाला महीला के बाद एक आर्मी जवान का शब रेस्क्यू टीम ने निकाल लिया है मिर्तत महीला रेस्टोरेंट के मालिक की पत्नी बताई जा रही है साथी दस आर्मी के जवानों को रेस्क्यू किया गया है उन्हें घायल अवस्ता में MMU अस्पताल ले जाया गया अभी भी मलबे में करी 25 लोगों के दवे होने की सूचना है जिनके रेस्क्यू के लिए अभियान जारी है NDRF की टीम के ओभी मोके पर बुला लिया गया है हाथसा कुमार हटी से 2 किलो मिटर दूर नाहन रोड का है अभी राहत कारिये में NDRF की टीम सहीत स्थानी परशासन जुड़ा है अभी तक 19 लोग सुरक्षित निकाल लिये गए है इस हाथसे पर मुख्य मंतरी जैर राम ठाकुर ने दुख व्यक्त करते हुए कहा की लोगों को सुरक्षित बचाने के हर संभव परियास किये जा रही है बता दे कि भारी बारिश के चलते आज शाम पांच मजे के करीब एक बिल्डिंग गिरने से करीब 40 लोग फस गए है जिसमें आर्मी के जवान भी शामी है आर्मी के जवान रेस्टोरेंट में चाइव पान के लिए रुके थे हाथसे के बाद परिशासन ने भारी बारिश के बीच रेसकी ओपरेशन जारी कर दिया था सूचना मिलते ही परिशासन और फाइर ब्रिगेड मोके पर पहुंच चुकी है साथ ही SDM सोलन भी घटना स्थल पर मोजूद है बचाव कारी अपनी देखरेग में करवा रहे हैं ASP शीव कुमार शर्मा ने बताया कि बिल्डिंग गिरने से कई लोगों के दबे होने की सूचना मिली है उन्होंने कहा कि अभे इस विशे में जादा नहीं बताया जा सकता जान के बंदें लोग वहार निकलें म जैसे मेरा ठंदूर नीचा गलटा ना तो मैंने सर मैंने पूरे कि अभी तक कितने निकाल चुके हैं अभी सर निकल के आप चार चार अब अब निकला है और अभी आपको लगता है कि इसमें और भी आदमी की जैए कि अर्मी वाले परिवार के साथ ने थे वह जो आना अर्मी वाले इंज्वाए करने आए थे सर्थ